Hello all and welcome back to modern history series. Modern history series में लास्ट क्लास से हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ था सोशियो रिलीजियस मूवमेंट के बारे में। सोशियो रिलीजियस मूवमेंट में लास्ट क्लास में हम लोगों ने ब्रह्म समाज के बारे में बात किया था, देखा था हम लोगों ने ब्रह्म समाज में क्या कुछ चीज़ें हैं, कैसे इस ब्रह्म समाज में डेवलपमेंट हो रही थी, क्या ऑब्जेक्टिव्स थे और अल्टीमेटली किस तरीके से यह ब्रह्म समाज डिवाइड होकर के अलग-अलग फॉर्मेट में बदल गई थी, जैसे कि आदि ब्रह्म समाज, ऑल इंडिया ब्रह्म समाज और फिर अल्टीमेटली साधारण ब्रह्म समाज, ये अलग-अलग तरीके से बट गया था। आगे हम लोग बातें करते हैं और इस सेशन में हम लोग बातें करेंगे जो बाकी हिंदू बचे हुए जो मोमेंट्स हैं, सोशियो रिलीजियस मोमेंट है जो हिंदुइज्म से रिलेटेड है, उनको हम लोग इस सेशन में डिस्कस करेंगे। और इसी तरीके से सबसीक्वेंटली मुसलमानों में जो सोशल रिलीजियस मूवमेंट हुए थे, सिख में जो हुए थे और बाकी धर्मों में जो जो चीज़ें हुई थी उसको हम लोग डिस्कशन करेंगे आगे आने वाले वीडियोज़ में। सबसे पहले हम लोग बातें करेंगे Arya Samaj के बारे में। तो चलिए फिर हम लोग वापस से जो अपनी टेक्निक होती है डिस्कशन करने की, पहले हम लोग पेन एंड पेपर डिस्कशन कर लेते हैं और उसके बाद से फिर हम लोग आएंगे अपने टेक्स्ट पे। तो देखिए हमारे पास सबसे पहली जो ऑर्गेनाइजेशन फिलहाल आ रही है वो है Arya Samaj. Arya Samaj. अब देखिए कई सारी चीज़ें यहाँ पर आपको आज पता चलेंगी, जो कई सारी चीज़ें आप जानते तो ज़रूर होंगे लेकिन आधा अधूरा जानते होंगे। तो यहाँ पर अगर बात किया जाए Arya Samaj के बारे में तो देखिए Arya Samaj को इस्टेब्लिश करने वाले जो लोग थे उनका नाम था Dayanand Saraswati. So this is Dayanand Saraswati. Dayanand Saraswati का बचपन का नाम क्या था? बचपन का नाम था मूल शंकर, ठीक है, ये तो जानते होंगे, खैर मूल शंकर इनका बचपन का नाम था। अच्छा एक चीज़ और, आपको ये भी कई बार डाउट होता होगा कि इतना ज़्यादा हम लोग डिस्कशन क्यों कर रहे हैं, because examination में तो इतना आता नहीं है। देखिए एग्जामिनेशन में नहीं आता ये बात सही है, अगर किसी चीज़ को समझना होगा तो आपको उसके बैकग्राउंड को भी समझना पड़ेगा, तभी आपको कंसेप्ट पूरा क्लियर होगा। अदरवाइज अगर केवल एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ही अगर आप पढ़ेंगे तो फिर आपको चीज़ें रट्टा मारनी पड़ेंगी, याद करनी पड़ेंगी और फिर वहाँ पर प्रॉब्लम आ जाएगी, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा हम लोग डिटेल में डिस्कशन कर लेते हैं। जो हमारे ये दयानंद सरस्वती साहब हैं, इन्होंने क्या किया था, वेदों की ओर, मतलब कि वेदों को इन्होंने, वेदास को बहुत ज़्यादा इन्होंने मतलब प्रपोज किया, वेदों को इन्होंने कहा कि हमें इनकी ओर ही चलना चाहिए, हमें इन्हें पढ़ना चाहिए, इन्हीं पर हमें डिपेंडेंट होना चाहिए। लेकिन इन्होंने जो पुराण्स हैं, जो पुराण्स हैं इसको इन्होंने एक सिरे से खारिज कर दिया और कहा कि नहीं नहीं, पुराण वगैरह जो होता है they are not relevant and हम लोगों को पुराण वगैरह पर फॉलो नहीं करना चाहिए। कहने का इनका मतलब क्या था? इनके कहने का ये मतलब था कि अगर आप वेदास को फॉलो कर रहे हैं that means आप, आप कर्म सिस्टम को मान रहे हैं, कर्म सिस्टम को मान रहे हैं। और जब अगर आप दिस पुराणास को मान रहे हैं, that means आप वर्ण सिस्टम को मान रहे हैं। तो वर्ण सिस्टम को ये नहीं मानते थे और ये कहते थे कि देखिए division in the society is that is good, but that should be based on the work. वो कर्म के बेसिस पर होना चाहिए, न कि वर्ण के बेसिस पर। और इसीलिए इन्होंने अपना एक स्लोगन दिया था, अपना एक नारा दिया था, और वो दिया था कि वेदा, वेदों की ओर, टुवर्ड्स द वेदास। तो वेदास, टुवर्ड्स द वेदास लिख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। वेदों की ओर में इन्होंने ये अपना स्लोगन दिया था। अब देखिए अगर इनके थोड़ी सी बचपन की बातें की जाएं तो यहाँ पर इनकी जो एजुकेशन हुई थी उसमें दो इंपॉर्टेंट टीचर थे इनके। एक का नाम था जिनका नाम था दंडी स्वामी पूर्णानंद, दंडी स्वामी पूर्णानंद। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने यहाँ पर इनको संन्यास की शिक्षा दी थी, संन्यास, ठीक है, संन्यास यहाँ से सेल्वेशन वगैरह की यहाँ पर शिक्षा दी थी, इनको एजुकेट किया था। लेकिन दूसरे हमारे इंपॉर्टेंट टीचर हैं वो है Mathura Swami, this is Mathura Swami Virajanand, Virajanand. और यहाँ पर इन्होंने फिलोसॉफिकल, यहाँ पर फिलोसॉफिकल जो है एजुकेशन लिया, और ये फिलोसॉफिकल एजुकेशन ही आगे जा कर के इन्होंने स्प्रेड किया था। इसके अलावा इन्होंने पाखंड पंडिनी नाम से एक स्टार्ट किया था, पाखंड, ठीक है, पाखंड, वन सेकेंड, यस, पाखंड पंडिनी नाम से स्टार्ट किया था चीज़ें, पाखंड पंडिनी। और यहाँ पर भी इन्होंने जो स्पिरिचुअलिटी, मतलब जो सुपरस्टिशंस है, बैकवर्डनेस है, इन सबको दूर करने के लिए यहाँ पर इन्होंने एक फ्लैग होस्ट किया था, एक झंडा जो है वो फहराया था। और यहीं से इनका ये फहराया कहाँ पर था, आगरा में, ये भी ध्यान रखिएगा, आगरा में इन्होंने फहराया था। और यहीं से फिर जो Arya Samaj है वो स्टार्ट हो जाता है। इनका ऑब्जेक्टिव क्या था, ऑब्जेक्टिव के बारे में भी जान लीजिए, क्योंकि यहाँ पर एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ मिलेगी आपको। यहाँ पर इन्होंने जो डिप्रेस्ड क्लास है, बेसिकली जो शूद्राज है और जो वुमेन है, तो शूद्राज और वुमेन, इन दोनों लोगों के एजुकेशन की इन्होंने एजुकेशन के लिए इन्होंने प्रमोशन किया और कहा कि देखो एजुकेशन हमें दोनों को ही देनी चाहिए, प्लस वेदों को भी पढ़ाना चाहिए। तो वेदास को आप पढ़वाइए शूद्राज से और वुमेन से। इनका जो यज्ञोपवीत, मतलब सोलह संस्कार होते हैं उसमें से यज्ञोपवीत भी एक होती है, तो इनकी यज्ञोपवीत भी करवाइए। यज्ञोपवीत कहने का मतलब एजुकेशन इनकी करवाइए और वेदास को इन लोगों को पढ़वाइए। इसके अलावा इन्होंने गौ रक्षा यानी कि काऊ प्रोटेक्शन के बारे में भी बातें कही थी, ठीक है। अब देखिए काऊ प्रोटेक्शन को लेकर के कई लोगों ने बातें कही हैं, जैसे कि हमारे दयानंद सरस्वती ने भी की हुई है, दयानंद सरस्वती। इसके अलावा हमारे महात्मा गांधी ने भी गौ रक्षा के बारे में बातें कही हैं, और इसके अलावा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने भी, आरएसएस ने भी गौ रक्षा के बारे में बातें बोली हैं। तो मेक श्योर आप तीनों चीज़ों को जानते रहिएगा, ठीक है, ओके। इसके अलावा काउ प्रोटेक्शन के अलावा इन्होंने कर्म सिस्टम के बारे में बातें कही हैं। कर्म सिस्टम, कर्म के थ्रू जो भी चीज़ें मिलनी चाहिए वो मिलनी चाहिए। इन्होंने वेदों की इंपॉर्टेंस को बताया, तो वेदास इंपॉर्टेंस के बारे में बताया।
इसके अलावा शुद्धि मूवमेंट इन्होंने चलाया था। शुद्धि मूवमेंट का मतलब कि जो लोग भी रिलीजियसली कन्वर्ट हो गए, हिंदुइज्म से दूसरे रिलीजन में कन्वर्ट हो गए हैं, उनको वापस से हिंदुइज्म में लेकर के आते थे। तो ये तो चलिए ठीक है, जो चीज़ें हैं वो थोड़ी सी रिलीजियस चीज़ें हो गई, लेकिन इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी इन्होंने कही। क्या बोला यहाँ पर अगर आप सोचेंगे तो आप, अ, मतलब, अ, यू विल बी शॉक्ड। इन्होंने क्या कहा, स्वराज, स्वराज की इन्होंने, स्वराज को इन्होंने बोला कि हमें स्वराज को प्रमोट करना चाहिए, हमें स्वराज के अलावा स्वदेशी को फॉलो करना चाहिए। यहाँ पर इन्होंने स्वराज के साथ साथ, ये थोड़ा सा ठीक से नहीं लिखा है तो इसको वापस से लिख दिया जाए, हाँ, इन्होंने स्वराज के साथ साथ स्वदेशी को बोला कि हमें अपनाना चाहिए, स्वदेशी अपनी चीज़ों को। और एक्चुअल में आत्मनिर्भर भारत जो आज की डेट में हम लोग बोल रहे हैं वो शुरुआत की गई थी इन्हीं दयानंद सरस्वती के ही द्वारा। बाद में आगे जाकर के दादा भाई नौरोजी और फिर महात्मा गांधी, इन लोगों ने इसी चीज़ को आगे बढ़ाया था। तो स्वराज और स्वदेशी की अगर पूछा जाए कि पहली बार ब्रेन चाइल्ड कौन था, तो आप बोलेंगे दयानंद सरस्वती थे। इसके अलावा इन्होंने हिंदी को बोला कि हमें इसे नेशनल लैंग्वेज बना दिया जाना चाहिए, राष्ट्रभाषा हमें ये घोषित कर देनी चाहिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर चीज़ें बताई गई थी हमारे दयानंद सरस्वती के द्वारा। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। इनका फोकस था वेद की एजुकेशन, वेदास की एजुकेशन की ओर में। इन्होंने कुछ बुक भी लिखी थी जो कि इंपॉर्टेंट है अगेन। यहाँ पर एक बुक लिखी थी इन्होंने सत्यार्थ प्रकाश, सत्यार्थ प्रकाश, और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है। यहाँ पर एजुकेशन सिस्टम के बारे में बताया गया है कैसी होनी चाहिए। इसके अलावा इन्होंने वेद भाष की भूमिका, इसके बारे में इन्होंने बताया है कि वेद भाष की क्या भूमिका है, इसके बारे में बुक लिखी हुई थी इन्होंने। Arya Samaj, अब देखिए Arya Samaj तो चलिए ठीक है, जो चल रहा है वो चल रहा है। जब Arya Samaj जब तक दयानंद सरस्वती थे तब तक तो अलग तरीके से चल रही थी, दयानंद सरस्वती के टाइम पर अलग तरीके से चल रही थी, लेकिन दयानंद सरस्वती की डेथ के बाद में फिर ये डिवाइड हो गई दो फॉर्मेट में। एक फॉर्मेट हो गई जो हिंदी एजुकेशन, हिंदी एजुकेशन को प्रमोट किया, यानी कि जो एक्चुअल में जो Arya Samaj जैसे चल रहा था वैसे ही चलाया गया, और इसको चलाने वाले जो साहब थे उनका नाम है स्वामी, स्वामी श्रद्धानंद। श्रद्धानंद नाम कई बार आप लोगों ने सुना भी होगा, स्वामी श्रद्धानंद। इसके अलावा लेख, लेख राय, ठीक है, इसके अलावा मुंशी राम, ठीक है, मुंशी राम, ये तीन लोग थे जो बेसिकली जो हिंदी एजुकेशन को प्रमोट कर रहे थे। और इन्होंने आगे जाकर के Gurukul format of education system को प्रोपाउंड किया था, गुरुकुल सिस्टम को इन्होंने ही स्टार्ट किया था। दूसरे लोग थे वो ये कहे कि नहीं यार हमें वेस्टर्न एजुकेशन की ओर में चलना चाहिए, वेदास को तो लेकर के चलना ही है, लेकिन हमें वेस्टर्न एजुकेशन को लेकर के चलना चाहिए, वेस्टर्न एजुकेशन से ही हम चीज़ों को ज़्यादा बता पाएंगे। और यहाँ पर जो साहब लोग थे उनका नाम है लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय। अच्छा एक और चीज़, Arya Samaj कहाँ पर इस्टेब्लिश की गई थी? तो लाहौर में, पंजाब में, ठीक है, और यहीं पर इनकी डेथ भी हो गई थी। तो लाला लाजपत राय, इसके अलावा लाला, लाला हंसराज, लाला हंसराज। ये दो लोग थे बेसिकली जिन्होंने वेस्टर्न एजुकेशन बनाया। इन्होंने किस तरीके का फिर एजुकेशन सिस्टम लेकर के आया? DAV school and colleges. अब आप लोग डीएवी डीएवी नाम सुने होंगे, लेकिन डीएवी का पूरा नाम कितने लोग बता सकते हैं बताइए? डीएवी का पूरा नाम है Dayanand, this is Dayanand Anglo Vedic college, Vedic college. तो यहाँ पर बेसिकली क्या है कि एंग्लो का मतलब वेस्टर्न एजुकेशन में वेदों की एजुकेशन कराई जाती है, और ये थी बेसिकली आपके Arya Samaj के बारे में। तो Arya Samaj की पूरी स्टोरी आप लोगों को अब क्लियर हो गई होगी कि क्या चीज़ है, कैसे हुआ था, क्या नहीं हुआ था। अब इसके बाद से एक छोटे-छोटे और भी ऑर्गेनाइजेशन इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं ताकि एक साथ ही पूरी डिस्कशन कंप्लीट कर लेंगे। एक इसके बाद से नेक्स्ट आती है this young, one second गलत स्पेलिंग हो गई है, ओके, यहाँ पर आती है Young bengal, Young bengal. अब ये Young bengal जो है ये स्टार्ट किया गया था हेनरी विवियन, हेनरी विवियन डेरोजियन के द्वारा। अब ये देखिए, ये इंडियन नहीं थे, ये बेसिकली एक मर्चेंट थे, ट्रेडर थे, ठीक है, ट्रेड करने के लिए इंडिया आए थे और इंडिया आए तो इनका माइंड स्विंग हो गया, माइंड परिवर्तित हो गया। माइंड परिवर्तित होने का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर ये जो हिंदू कॉलेज था, हिंदू कॉलेज याद है, हिंदू कॉलेज किसने बनवाया था? राजा राम मोहन रॉय ने। किसकी मदद से? डेविड हेयर की मदद से। हिंदू कॉलेज में या करके हिस्ट्री के फैकल्टी बन गए और इंडिया की जो हिस्ट्री है उसको पढ़ाना शुरू कर दिए। इनको बड़ा इंटरेस्ट आया और इनको इंटरेस्ट आया था बेसिकली वेदास में, वेदा में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आया। इन्होंने फिर जो भी यहाँ की प्रॉब्लम्स थी उसको दूर करने के लिए मूवमेंट चलाने शुरू कर दिए, जैसे कि प्रेस की फ्रीडम को लेकर के इन्होंने अपना एक, अ, मूवमेंट किया था। इसके अलावा एजुकेशन को स्प्रेड करने के लिए इन्होंने चीज़ें फैलाई थी और इसके अलावा ज़मींदारी के तहत, ज़मींदारी के तहत जो भी एक्सप्लॉयटेशन वगैरह किया जा रहा था उसके खिलाफ भी इन्होंने आवाज़ उठाई। अब जैसे ही इन लोगों ने ये सब चीज़ें आवाज़ उठाई, ऑब्वियस सी बात है इनको हिंदू कॉलेज में निकाला ही जाएगा। तो हिंदू कॉलेज से इनको निकाल दिया गया था। लेकिन निकाल दिया जाने का मतलब ये नहीं हुआ कि इन्होंने अपना काम रोक दिया, इन्होंने अपना काम फिर भी जारी रखा और इन्होंने कई तरीके के छोटे-छोटे ऑर्गेनाइजेशंस बना लिए, जैसे कि एकेडमिक एसोसिएशन, एकेडमिक एसोसिएशन इन्होंने बनाया। इसी तरीके से इन्होंने डिबेटिंग क्लब बनाया, ठीक है, डिबेटिंग क्लब्स वगैरह बना लिए। इसके अलावा एंग्लो इंडियन एसोसिएशन बनाया, Anglo, one second, yes, Anglo Indian association बना दिया। इसके अलावा इन्होंने क्या किया, इसके अलावा इन्होंने society for acquisition of general knowledge बनाया। तो society for acquisition of, of what, of general knowledge, ठीक है, ये इन्होंने बनाया। इसके अलावा, इसके अलावा इन्होंने बंग हित सभा बनाया, this is बंग हित सभा, और इस तरीके से यहाँ पर ये कंट्रीब्यूट करना शुरू कर दिए थे। इन्होंने एक मैगजीन भी पब्लिश की थी। मैगजीन का नाम क्या था? East India. ईस्ट इंडिया, ये मैगजीन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, ठीक है। तो ये बेसिकली डेवलपमेंट वगैरह की गई थी। ये जो हेनरी विवियन डेरोजियो थे, ये बड़े ही यंग एज में इनकी डेथ हो गई थी और इस वजह से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं हमारे लिए। क्लियर हो गया। इस Young bengal मूवमेंट के ही, इसी से प्रमोट होकर के, इसी से ही इन्फ्लुएंस होकर के बॉम्बे में भी एक ऑर्गेनाइजेशन ओपन की गई थी। यहाँ पर बॉम्बे में भी एक ऑर्गेनाइजेशन ओपन की गई इन्हीं के नाम पर। क्या नाम था? यंग बॉम्बे, यंग बॉम्बे। और यहाँ पर भी यही सारा काम एजुकेशन को लेकर के ही चीज़ें जो होती हैं वो आगे बढ़ाई जानी शुरू हो गई थी। अब इन सब के बाद में अल्टीमेटली अगर नया डिस्कशन किया जाए तो हमारे पास नेक्स्ट आती है Paramhans mandali. तो this is Paramhans mandali. अब देखिए कोई बड़ा नहीं है, छोटे-छोटे मतलब डेवलपमेंट्स हैं। Paramhans mandali ये जो है बेसिकली कह लीजिए कि आत्माराम पांडुरंग के द्वारा स्टार्ट की गई थी, आत्मा राम पांडुरंग। और साथ ही साथ में यहाँ पर दादोबा पांडुरंग साहब भी थे, दादोबा पांडुरंग। इसके अलावा कुछ और भी लोग थे जिसका नाम है बालकृष्ण जयकर, बालकृष्ण जयकर। देखिए ये सब नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि आजकल एग्जामिनेशन में आपसे नाम बहुत ज़्यादा एम्फसाइज किया जा रहा है। इसके अलावा जाम्बेकर शास्त्री, जाम्बेकर शास्त्री नाम याद रखिएगा, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नाम है। जाम्बेकर शास्त्री क्या किया था इन्होंने? इन्होंने भी वही मोनोथेइज्म के बारे में बताया था, मोनोथेइज्म यानी कि एकेश्वरवाद के बारे में ही बताया था, एकेश्वरवाद के बारे में, सिंगल गॉड, इसके बारे में चीज़ें बताई थी। इन्होंने ग्लोबल ब्रदरहुड के बारे में बताया था, ठीक है, विश्व बंधुत्व ब्रदरहुड के बारे में इन्होंने चीज़ें बताई, सोशल इक्वालिटी के बारे में चीज़ें बता रहे हैं, ठीक है, डिप्रेस्ड क्लास के लिए ये काम कर रहे हैं, ठीक है, वुमेन एजुकेशन के लिए काम कर रहे हैं। तो ये सब बेसिकली जो समय की बातें थे वही सारी बातें इन्होंने भी की हैं। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। इसके अलावा अच्छा एक और चीज़, ये फेल हो गया था। फेल क्यों हो गया था? क्योंकि आगे चल के क्रिश्चियनिटी से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो गया था, क्रिश्चियनिटी से। अब देखिए क्रिश्चियनिटी से इन्फ्लुएंस होना बड़ी ही आम बात है क्योंकि social equality, women education, women empowerment, ये सब क्रिश्चियनिटी में ही थी उस समय, और हिंदुइज्म में ये सब बैकवर्डनेस थी। और अगर आप बैकवर्डनेस को दूर जाएंगे करने के लिए तो आपको सीधा साधा बोल दिया जाएगा कि आप तो क्रिश्चियनिटी की तरफ मूव कर रहे हैं, क्रिश्चियनिटी से इन्फ्लुएंस है आप। तो एक्चुअल में क्रिश्चियनिटी से इन्फ्लुएंस नहीं थे, वो बस जो धर्म में, हिंदुइज्म में जो जो प्रॉब्लम थी उसको दूर करने की कोशिश कर रहे थे, और उनका इसी तरीके से जो होता है वो नाम खराब हो गया। खैर चलिए, इसके बाद नेक्स्ट आती है Lokhitwadi. Lokhitwadi, Lokhitwadi में ज़्यादा कोई बड़ी चीज़ नहीं है। यहाँ पर क्या है, नाम रखिएगा, नाम याद रखिएगा, गोपाल हरि देशमुख, इन्होंने स्टार्ट किया था। ये ये बड़े ही इन्फ्लुएंशियल पर्सन थे, अभी बताऊंगा तो आप डर जाएंगे। ये जज थे, ब्रिटिश टाइम पर जज थे। साथ ही साथ में जो काउंसिल ऑफ गवर्नर थी, काउंसिल ऑफ जो गवर्नर थी, यहाँ पर भी ये मेंबर थे, गवर्नर जनरल के ये मेंबर थे इसमें काउंसिल में। सो आप समझ सकते हैं कितने बड़े इन्फ्लुएंशियल ये पोजीशन पर थे। कहाँ पर है, नाम है देशमुख है, नाम से ही पता चल रहा होगा, मुंबई की बातें हो रही हैं, बॉम्बे की बात हो रही है, है ना। तो यहाँ पर इन्होंने कहा कि जो भी विडो रीमैरिज है उसको हमें प्रमोट करना चाहिए, विडो रीमैरिज की ओर में, और भी जो रिलीजन में, धर्म में जो भी बुराइयाँ हैं उसको दूर करना चाहिए। तो ये सारे काम किए गए थे हमारे इन गोपाल हरि देशमुख के द्वारा। इनकी कुछ पब्लिकेशंस है जिनको याद रखिएगा, जैसे कि प्रभाकर मैगजीन उन्होंने लिखी थी, प्रभाकर मैगजीन। इसके अलावा इंदु प्रकाश, इंदु प्रकाश और ज्ञान प्रकाश इन्होंने लिखा हुआ था, ज्ञान प्रकाश, ठीक है। इसी तरीके से इन्होंने गीता तत्व सुभाषित लिखा है, गीता तत्व, this is तत्व सुभाषित, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इनके और मतलब पब्लिकेशंस हैं जिसको कि ध्यान रखना है आपको। तो ये हो गया आपका Lokhitwadi वाला काम। अब देखिए यहाँ पर हम लोगों ने बात किया है Young bengal मूवमेंट के बारे में। इस Young bengal मूवमेंट में दो प्रॉब्लम, पहली प्रॉब्लम ये नॉन इंडियन के द्वारा स्टार्ट की गई है। नंबर टू, जो यहाँ की प्रॉब्लम है, हिंदुइज्म की जो प्रॉब्लम है उसको दूर करने का प्रयास किया जा रहा है। तो दोनों प्रॉब्लम से अल्टीमेटली क्या बोला जाएगा, ये भी क्रिश्चियनिटी की ओर में हमें लेकर के जा रहे हैं। तो ये भी इनके ऊपर में क्लेम लगाया गया कि यार ये क्रिश्चियनिटी की चीज़ों को प्रमोट किया जा रहा है and this is again not good for society. और इसका खुले तौर पर विरोध किया गया था। किसके द्वारा खुले तौर पर विरोध किया गया था? हमारे राधाकांत देव के द्वारा। राधाकांत देव, राधाकांत देव के द्वारा। इनकी ऑर्गेनाइजेशन का क्या नाम था? इनकी ऑर्गेनाइजेशन का नाम है धर्म सभा, धर्म सभा। अब देखिए यहाँ पर जब स्टोरी आपको पता रहेगी तो आप चीज़ों को कनेक्ट भी कर पाएंगे और याद भी कर ले जाएंगे। तो जो धर्म सभा है ये स्टार्ट की गई थी राधाकांत देव के द्वारा और यहाँ पर ये Young bengal मूवमेंट के खिलाफ थी। This was against Young Bengal movement. Clear हो गया क्या चीज़ है, ठीक है। इसी तरीके से छोटी मोटी दो और ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कि एक है राधा स्वामी सत्संग जो कि शिवदयाल खत्री के द्वारा स्टार्ट की गई थी, और एक है देव समाज जो कि शिवनारायण अग्निहोत्री के द्वारा स्टार्ट की गई थी, ठीक है। चलिए खैर, तो फटाफट हम लोग जरा डिस्कस भी कर लेते हैं। So we have discussed a lot on pen and paper. चलते हैं अपने मेन डॉक्यूमेंट वाले डिस्कशन पे। तो देखिए Arya Samaj के बारे में सबसे पहले आते हैं। तो Arya Samaj जो है उस समय का रिलीजियस और सोशल रिफॉर्म को लेकर के बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल था। नॉर्थ इंडिया में बेसिकली लाहौर में स्टार्ट किया गया था।
दयानंद सरस्वती स्टार्ट करने वाले थे। चौदह साल की ही उम्र में इन्होंने क्या है, घर वगैरह को त्याग कर दिया, घर छोड़ दिया था और जा करके स्कॉलर बन गए थे। संस्कृत के लैंग्वेज पर इन्होंने मास्टरी कर रखी थी। 1863 में इन्होंने प्रीचिंग करना शुरू कर दिया था कि एक गॉड है, एक ही मतलब मोनोथेइज्म है। और इस तरीके से इन्होंने क्या है कि वेद को ही इंडियन रॉक एंड एजेस इन्होंने यही देखा और कहा कि जो कुछ भी हिंदुइज्म है वो बेसिकली यही हमारा वेदास ही हैं, यही चीज़ें हैं, ठीक है। इन्होंने गो बैक टू वेदास इस नाम से मतलब स्लोगन दिया और इसी को जो है आगे प्रमोट भी किया। Arya Samaj इन्होंने फिर बॉम्बे बनाया था 1875 में, इसको बाद में ट्रांसफ़र कर दिया गया था लाहौर में। सत्यार्थ प्रकाश इन्होंने लिखा था जो कि अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। सत्यार्थ प्रकाश, वेद भाष्य भूमिका, वेद भाष्य, ये सब चीज़ें इन्होंने लिखा हुआ था। Arya Samaj के दस प्रिंसिपल, मतलब बेसिकली तीन प्रिंसिपल, टेन प्रिंसिपल थे जो कि तीन चीज़ों में डिवाइडेड थे, और ये थी study of Veda, virtue and morality. इन तीन चीज़ों पर ही ये प्रिंसिपल बेस्ड था। Dayanand framed for them a code of social conduct in which there was no room for caste distinction and social inequality. Widow remarriage के लिए चाइल्ड मैरिजेस को इन्होंने अपोज किया, विडो रीमैरिज को इन्होंने इनकरेज किया। बच्चों के लिए इन्होंने एजुकेशन सिस्टम वगैरह को प्रमोट किया। लाला हरदयाल ने, हम लोगों ने देख रखा था लाहौर में ही, Dayanand Anglo Vedic DAV college वगैरह स्टार्ट किया गया था, ठीक है। तो इनके बारे में हम लोगों ने देख लिया। और गुरुकुल सिस्टम ये श्रद्धानंद के द्वारा स्टार्ट किया गया था। खैर इनके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया है। शुद्धि मूवमेंट ये भी स्टार्ट किया गया था हमारे दयानंद सरस्वती के ही द्वारा। तो जो भी बेसिकली हिंदुइज्म से कन्वर्ट हो गया दूसरे रिलीजन में, उसको वापस से हिंदुइज्म में कन्वर्ट कराने के लिए तरीका अपनाया गया था। अब देखिए एक और मिशन है, that is Ramakrishna mission, जिसके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन नहीं किया है। तो रामकृष्ण मिशन में ज़्यादा कुछ खास है नहीं, ये बेसिकली विवेकानंद साहब के द्वारा स्टार्ट किया गया था। तो एक और हमारे रिफॉर्मर थे जिनका नाम था रामकृष्ण परमहंस, इन्होंने भी अपनी एजुकेशन, अपनी सिस्टम, एक फिलॉसफी विवेकानंद को दी थी और फिर बेसिकली इन्हीं के नाम पर ही आगे जा करके इन्होंने रामकृष्ण मिशन की एस्टैब्लिशमेंट की थी। The contemporary Indian intellectuals whose faith in their own culture had been shaken by the challenge from the West found recurrence, reassurance from his teaching. Ramakrishna Mission Belur Math में कलकत्ता में स्टार्ट की गई थी। यहाँ पर इन्होंने कहा कि best way to serve God is to serve mankind, humanity को प्रमोट करिए, मानवता की ओर फोकस करिए। इनफैक्ट इन्होंने ये तक कह दिया था कि अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, if you are an educated person, और अगर समाज की बुराइयों को अगर आप इग्नोर कर रहे हैं तो आप अनएजुकेटेड हैं। अगर आप भगवान की पूजा कर रहे हैं और एक किसी भूखे को खाना नहीं खिला रहे हैं तो आपकी पूजा वूजा करने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये सब चीज़ें बेसिकली कही गई थी हमारे विवेकानंद के द्वारा। और बाकी इन्होंने क्या है कि कई जगहों पर अपनी अपनी आ, मतलब अपनी बातें कही थी। इनफैक्ट शिकागो में बहुत बड़ी मीटिंग हुई थी, पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन हुआ था, और वहाँ पर जा कर के इन्होंने अपने वेदास के बारे में बताया था। तो ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, विवेकानंद जो है वो रीइंकार्नेशन में, रीइंकार्नेशन का मतलब मूर्ति पूजा में बेसिकली बिलीव करते थे और साथ ही साथ में ये आ, कह सकते हैं रीबर्थ में भी ये विश्वास करते थे। तो चीज़ें हैं आत्मा के रीबर्थ के बारे में बेसिकली यहाँ पर बात की जा रही है, तो इन सब के बारे में ये लोग बात करते थे, ठीक है। सो ये बेसिकली पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन है जो कि यूएसए शिकागो में हुई थी और वहीं पर ये सब चीज़ें आई थी। Young bengal मूवमेंट के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया। यहाँ पर जो हमारे डेरोजियो साहब हैं, है ना, हेनरी हेनरी विवियन डेरोजियो, इन्होंने स्टार्ट किया था। हिंदू कॉलेज से ये चीज़ें स्टार्ट हुई थी और आगे जा कर के फिर काफ़ी तूल पकड़ लिया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया था। ईश्वरचंद विद्यासागर के बारे में, ईश्वरचंद विद्यासागर ये क्या है कि साउथ इंडिया में वहीं पर कॉलेज ओपन किया गया था और वहीं पर ये बेसिकली पढ़ा रहे थे। संस्कृत कॉलेज कलकत्ता में भी इन्होंने पढ़ाया हुआ है। संस्कृत कॉलेज ये बेसिकली संस्कृत एजुकेशन को देना चाहते थे, लेकिन साथ ही साथ में वेस्टर्न एजुकेशन के भी प्रमोटर ही थे। He was closely associated with Bethune who had started the first school for girl education in Calcutta. इन्होंने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था विडो रीमैरिज के लिए और फिर अल्टीमेटली 1856 में विडो रीमैरिज एक्ट भी पास हो जाता है। तो ईश्वरचंद विद्यासागर भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गोपाल हरि देशमुख के बारे में हम लोगों ने देख रखा था यहाँ पर कि इन्होंने क्या है कि एक नया मोमेंट स्टार्ट किया था, that was Lokhitwadi. तो लोकहितवादी बेसिकली स्टार्ट किया गया था हमारे हरि देशमुख के द्वारा, जज थे, ठीक है। इसके अलावा ज्योतिबा फुले भी थे और इन्होंने समाज को क्या कहा, इन्होंने कहा कि देखिए society should be based on the principle of modernity, secularism and humanity. बाकी इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर ही लिया है। सत्यशोधक समाज ये स्टार्ट किया गया था ज्योतिबा फुले के द्वारा और ये जो सत्यशोधक समाज है बेसिकली ये डिप्रेस्ड क्लास के लिए है। डिप्रेस्ड क्लास आगे कैसे बढ़े, इनके प्रमोशन के लिए, एम्पावरमेंट के लिए बेसिकली ये काम किया गया था। थियोसोफिकल सोसाइटी, थियोसोफिकल मूवमेंट एक स्टार्ट किया गया था मैडम ब्लादिवस्की के द्वारा। अब देखिए ये स्टार्ट किया गया था यूएसए में और यहाँ पर अगेन प्रमोट किया जाता था पूरे वर्ल्ड में। अब प्रमोट करने के लिए एक साहब थे जिनका नाम था कर्नल ऑलकॉट। ये बेसिकली इंडिया में बेसिकली आकर के इन्होंने भी प्रमोट किया था, लेकिन इनकी डेथ हो गई थी और इस कारण से फिर एनी बेसेंट को भेजा गया था इंडिया में। एनी बेसेंट जब इंडिया में आती हैं तो यहाँ पर वेदों वगैरह को पढ़ती हैं और देखती हैं कि यार ये तो बड़ा ही बेहतरीन सी चीज़ है और अल्टीमेटली वेदों की ही प्रमोशन करना इन्होंने शुरू कर दिया। इसके साथ ही साथ में इन्होंने देखा कि यार बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं इंडिया में, वुमेन को लेकर के, चाइल्ड को लेकर के, गर्ल को लेकर के। इस कारण से इन्होंने क्या है कि जो भी इंडिया में सुपरस्टिशंस, प्रॉब्लम्स, ऑर्थोडॉक्सिटी है उसके अगेंस्ट में इन्होंने काम करना शुरू कर दिया। इनको इन्होंने कहा कि जो उपनिषद है, सांख्य है, योग है, वेदांत स्कूल है, इनको इन्होंने कहा कि यार ये तो बड़ी अच्छी चीज़ है, हमें इसको फॉलो करना चाहिए। यूनिवर्सल ब्रदरहुड ऑफ ह्यूमैनिटी को इन्होंने प्रमोट किया है, irrespective of race, sex, caste and creed.
Besant laid the foundation of Central Hindu College in Banaras, जो कि आगे चल करके मदन मोहन मालवीय के द्वारा ही बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की भी नींव रखी गई थी 1916 में। इन्होंने होम रूल लीग को भी स्टार्ट किया था। अब होम रूल लीग क्या है, कैसे हुआ था, क्या हुआ था, ये सब हम लोग बातें करेंगे जब होम रूल लीग के बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। सो ये आपकी बेसिक डिस्कशन है। इसके अलावा देखिए एस एन डी पी एक मूवमेंट स्टार्ट हुई थी। एस एन डी पी मतलब श्री नारायण धर्म परिपालन योगम। अब देखिए कोई बहुत बड़ी सी चीज़ नहीं है, बहुत ही छोटी सी चीज़ है। यहाँ पर ये जो आपकी श्री नारायण धर्म परिपालन है, ये बेसिकली जो ऑप्रेस्ड सेक्शन ऑफ सोसाइटी है उसी के अगेंस्ट में ये काम करता था और ये केरला में स्टार्ट किया गया था। यहाँ पर जो इनका मेन काम था वो था कि एक धर्म, एक कास्ट और एक भगवान, इसी पर इनका पूरा का पूरा फिलॉसफी जो है वो टिका हुआ था। अनटचेबल्स के खिलाफ थे ये, तो कई बार इनको सीधे नाम रख दिया जाता है श्री नारायण मूवमेंट, तो श्री नारायण मूवमेंट को भी ध्यान रखिएगा या S N D P movement के नाम से भी आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। So, uh, this is the all for this, uh, S N D P movement. इसके अलावा और कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं, because this is quite simple thing, ठीक है। कुछ टेम्पल रिफॉर्म मूवमेंट को लेकर के भी चीज़ें हैं, जैसे क्या है कि देवदासी सिस्टम था, इसको एंड करने की बातें कही गई थी। इसके अलावा जो मंदिरों में जो भी वेल्थ है वो रिच जो पुजारी हैं उनके हाथों में था। बाद में इसको ये कहा गया कि नहीं नहीं ये तो पब्लिक के हैंड में होना चाहिए था। तो ये सारी चीज़ें भी अल्टीमेटली रिफॉर्म हो रही थी, लेकिन ये सारी चीज़ें अल्टीमेटली नहीं सही की जा सकी और कुछ चीज़ों पर वर्क हुआ, कुछ चीज़ों पर लॉ बनी, कुछ चीज़ों पर एक्ट बना और कुछ चीज़ों को लेकर के सोसाइटी में जो ऑर्थोडॉक्सिटी थी वो दूर भी हुई, लेकिन हर एक चीज़ पर दूर नहीं की जा सकती थी और वही हुआ भी। हर चीज़ को दूर नहीं किया जा पाया, लेकिन फिर भी एक ठीक ठाक मॉडर्न सोसाइटी को इस्टेब्लिशमेंट कर पाने में हमारे जो फिलोसफर लोग थे और जो हमारे लीडर्स थे वो लोग आगे काफ़ी हद तक आगे बढ़ गए थे। तो ये थी बेसिकली हमारी डिस्कशन हिंदू सोशल रिफॉर्म से रिलेटेड, और चीज़ें आप समझ में भी आई होंगी, ऑल दो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, याद ही करना है मेनली, लेकिन खैर आपको एक कंसेप्ट बिल्डिंग समझ में आया होगा क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है। कोई डाउट रहेगा तो आप अपने डाउट को ईमेल या टेलीग्राम के थ्रू कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है। इसके अलावा इस पीडीएफ को अवेल करने के लिए और वीडियोस को एक्सेस करने के लिए भी आप मेंबरशिप ले सकते हैं यूट्यूब पर ही, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बातें करेंगे जो मुसलमानों को, मतलब मुसलमानों के लिए जो सोशल रिलीजियस मूवमेंट थे उनको और बाकी चीज़ों को भी डिस्कस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and thank you so much.